सो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। आज लॉरेंस बिश्नोई गैंग के उस शूटर को उत्तर प्रदेश से पकड़ के मुंबई लाया गया और उसे किला कोर्ट, एस्प्लेनेड कोर्ट जिसको कहते हैं वीटी, वहाँ पे पेश किया गया और उसके चार साथियों को, जिसका नाम है शिव कुमार सिंह उर्फ शिवा, जिसने गोलियां मार के बाबा सिद्दीकी साहब का मंत्री, तीन समय का एमएलए, उसका मर्डर किया था। मैं उस केस की भूमिका में नहीं जाऊंगा, मैं आज सिर्फ उसका वो बयान आपको पढ़ के सुनाऊंगा जो मुंबई पुलिस ने नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश पुलिस की STF special task force ने रिकॉर्ड किया। उत्तर प्रदेश पुलिस का इसके बारे में क्या कहना है मैं आपको वो पढ़ के सुनाऊंगा और साथ के साथ आप उन पांच के पांच लोगों को जब अदालत में पेश किया गया, उनको कैसे मुंबई पुलिस लेके गई, कैसे उनको वापस लेके आई अदालत में से, कैसे रिपोर्टर्स ने पूछा कि आपको ये सुपारी किसने दी, लेकिन किसी आरोपी ने, खास तौर पे शिवा ने, कोई जवाब नहीं दिया। अब पुरानी घटना आपको सब मालूम है, उसको दोहराने की ज़रूरत नहीं है। मैं खाली उस बयान को आपके सामने रखूंगा जो UP Police के सामने शिवा ने दिया। यहां से पहले की भूमिका छोड़ देते हैं। पूना में जब ये रहता था शिवा, वहां से कहानी शुरू करते हैं। मुंबई के पास शहर है पूना, जिसको पुणे भी कह देते हैं, वहां से कहानी शुरू करते हैं। अब मैं उस बयान को पढ़ के सुना रहा हूं, ये मेरी बात नहीं है, ये जो रिकॉर्ड UP Police का है मैं वो पढ़ के सुना रहा हूं। शिवा का कहना है, पूना में मैं स्क्रैप का काम करता था। मेरी वह शुभम लोनकर की स्क्रैप की दुकान अलग अगल बगल थी। शुभम लोनकर लॉरेंस बिश्नोई के लिए काम करता है। उससे मेरी बात स्नैपचैट पे माध्यम से लॉरेंस बिश्नोई के भाई अनमोल बिश्नोई से कई बार कराई है। बाबा सिद्दीकी की हत्या के एवज में मुझे यह बताया गया था कि मैं के हत्या के बाद दस लाख रुपए तुम्हें मिलेंगे तथा हर महीने तुम्हें कुछ न कुछ मिलता ही रहेगा। हत्या के लिए शस्त्र व कारतूस, सिम व मोबाइल फोन शुभम लोनकर व मोहम्मद यासीन अख्तर ने हम हम के लिए शस्त्र व कारतूस, सिम मोबाइल फ़ोन शुभम लोनकर व मोहम्मद यासीन अख्तर ने हम लोगों को दिया था। हत्या के उपरांत आगरा आपस में बात करने के लिए तीनों शूटरों को नए सिम व मोबाइल फ़ोन दिए गए थे। पिछले कई दिनों से हम लोग मुंबई में बाबा सिद्दीकी की रैकी कर रहे थे और दिनांक 12 दस 2024 की रात्रि में सही समय मिलने पर हम लोगों ने बाबा सिद्दीकी की हत्या कर दिया। उस दिन त्यौहार होने के कारण पुलिस व भीड़ भाड़ भी थी, जिसके कारण दो लोग मौके पर पकड़ लिए गए और मैं फरार हो गया था। मैंने फ़ोन रास्ते में फेंक दिया था और मुंबई से पूना चला गया था। पूना में झांसी व लखनऊ के रास्ते बहराइच पहुँचा था। बीच बीच में मैं अपने साथियों व हैंडलर से किसी का भी फ़ोन मांगकर बात करता रहा। अनुराग कश्यप से मैंने ट्रेन से एक यात्री से फ़ोन मांगकर बात किया था तो उसने यह कहा था, अखिलेंद्र, ज्ञान प्रकाश व आकाश ने मिलकर तुम्हारे नेपाल में छिपने की व्यवस्था कर ली है, इसलिए मैं बहराइच आया था, बहराइच आया था और अपने साथियों के साथ मिलकर नेपाल भागने की फिराक में था। बाकी साथियों ने भी इस बात का समर्थन किया। आगे पुलिस वाले लिखते हैं कि गिरफ्तार अभियुक्तों को गिरफ्तार कर थाना नानधारा बहराइच में दाखिल किया गया है, जिसके संबंध में अग्रिम वृद्धि कार्रवाई मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम द्वारा की जाएगी। अब दोस्तों, इसमें पहले थोड़ी सी बैकग्राउंड जो उत्तर प्रदेश प्रदेश ने दी थी वो भी आपको बता देते हैं। ये दिनांक बारह दस चौबीस को रात्रि नौ बजकर तीस बजे थाने मुंबई में महाराष्ट्र सरकार के पूर्व मंत्री व फिल्म अभिनेता सलमान खान के करीबी जियाउद्दीन अब्दुल रहीम सिद्दीकी उर्फ बाबा सिद्दीकी की हत्या उनके विधायक पुत्र श्री जीशान सिद्दीकी के खैर नगर स्थित कार्यालय में बाहर तीन अज्ञात शूटरों द्वारा गोली मारकर की गई थी, जिसके संबंध में ये केस दर्ज हुआ वो लिखा।
गिरफ्तार शूटरों ने उक्त हत्या में बंद कुख्यात अपराधी लॉरेंस बिश्नोई के इशारे पर किए जाने के तथ्य का खुलासा किया था। महाराष्ट्र निवासी शुभम लोनकर व जलंधर निवासी मोहम्मद यासीन अख्तर इन शूटरों के हैंडलर्स थे, जिन्होंने उन्हें लॉजिस्टिक व मृतक की लोकेशन उपलब्ध कराई थी। सो दोस्तों, ये है पूरा किस्सा। अब UP Police ने वो पूरी कहानी जो उन्होंने इस शिवा को पकड़ने के बाद अपने रोजनामचे में दर्ज की, एफआईआर दर्ज की, जो कोर्ट में पेश की जाएगी। और इसके चलते हुए आगे की जो कार्रवाई है वो मुंबई पुलिस मुंबई की अदालतों में करेगी। लेकिन ये मुंबई UP Police की एसटीएफ का, स्पेशल टास्क फोर्स का में दर्ज करवाया गया इस शिवा या शिव कुमार सिंह उर्फ शिवा, इसका कबूलनामा बहुत अहम होगा, क्योंकि किसी भी तरह शिवा ये स्टैंड नहीं ले सकता कि वो उत्तर प्रदेश का रहने वाला था। मुंबई की पुलिस ने उसको गलत फंसाया, उसको मारा पीटा, उसके साथ ज़बरदस्ती की और उससे ज़बरदस्ती बयान लिखवाया गया। और ये बयान क्योंकि उसकी अपने ही राज्य के अपने ही पुलिस अफसर साहबान ने लिखा है और वो भी उसको अरेस्ट करने के बाद उन्होंने ये बयान लिखा, इसकी बहुत अहमियत है। इससे दो बातें सामने आती हैं कि जब पूरी की पूरी कार्रवाई मुंबई पुलिस कर रही थी, उनके पास जो खबर आई कि उत्तर प्रदेश के एक इलाके में शिवा और उसके कुछ साथी बैठे हैं और वहाँ से वो नेपाल जाने की तैयार कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं। मुंबई पुलिस की एक टीम इमीडिएटली जहाज़ के ज़रिए, हवाई जहाज़ के ज़रिए लखनऊ भेजी जाती है। वहाँ के एसटीएफ के हेडक्वार्टर में मीटिंग होती है और उनको पूरी बात बताई जाती है और वहाँ से एक टीम निकलती है उस ठिकाने पर जहाँ ये चार उसके साथी और पांचवा ये शिवा वहाँ पे मौजूद थे। अब आप देखिए एक बात कि मुंबई पुलिस के पास कितनी पुख्ता इंफॉर्मेशन थी कि शिवा अपने ही राज्य के किस तहसील के किस गाँव के कौन से घर में अपने कौन से साथियों के साथ बैठा। ये मुंबई पुलिस का काम करने का तरीका। और ये सब पूरी इंफॉर्मेशन होने के बाद एसटीएफ उत्तर प्रदेश के पास कोई और चारा नहीं था सवाए इसके कि वो मुंबई पुलिस के साथ जाके इनको पकड़ती। और वैसे भी UP Police जब काम करने पे आ जाए तो बहुत अच्छा काम करती। अगर उन्होंने ये काम नहीं करना होता तो शायद किसी ना किसी बहाने से मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम को कुछ रोक लेते कि हमें ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, इतना लंबा सफ़र है, और इतने में अपने उन लोगों को अपने तरीके से इशारा कर देते कि आप जगह छोड़ के भाग जाओ, मुंबई पुलिस आ गई। ऐसा पुलिस में अक्सर होता है। बहुत बार एक राज्य की पुलिस अगर वो आरोपी कुछ इम्पोर्टेंट हो या उनके राज्य के कुछ पावरफुल पॉलिटिशियन या बड़े अफसरों के साथ उनके ताल्लुक हो, कुछ साठ गांठ हो, तो उनको बचाने के लिए हर काम करती है। ये हमने बहुत बार देखा, आपने भी देखा होगा। लेकिन इस केस में जब ये इल्ज़ामबाजियाँ लग रही थी कि लॉरेंस बिश्नोई गैंग के उन लोगों को बचाने की कोशिश हो रही है जिन्होंने Baba Siddiqui को मारा, ऐसे चर्चे हुए महाराष्ट्र के अखबारों में भी हुए, दूसरे राज्यों में भी हुए। लेकिन जब मुंबई पुलिस ने एक पुख्ता इंफॉर्मेशन लेके उत्तर प्रदेश पुलिस को इन्वॉल्व किया, मैं समझता हूं कि ये एक सोची समझी स्ट्रैटेजी थी मुंबई पुलिस की। बिना उत्तर प्रदेश पुलिस को बताए अगर सीधा मुंबई पुलिस जाके उनको अरेस्ट करती तो कई किस्म के किंतु परंतु किए जा सकते थे। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात ये हुई कि दोनों पुलिस की मिलवर्तन से, कोऑपरेशन से ये संभव हो पाया। और इसमें एक और बात सामने जो आई है, जो उत्तर प्रदेश के इस, पुलिस की इस रिपोर्ट में नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र पुलिस ने अपने इंटरोगेशन में ये पाया है कि लॉरेंस बिश्नोई गैंग आजकल पेपर स्प्रे का इस्तेमाल करने की तैयारी में है।
अब जहाँ किसको मारना हो, वहाँ दो तीन लोग पहले पेपर स्प्रे लेके जाया करेंगे, जिसमें मिर्ची का मेल जोल होता है, केमिकल होते हैं, जैसे मक्खी मच्छर मारने का स्प्रे होता है, इसी तरह उसी किस्म के डब्बे में पेपर स्प्रे होता है, जिसमें पोटाशियम, इस पोटाश पोटा, पोटाशियम वगैरह कुछ होता है, ऐसा कुछ केमिकल होता है। मुझे इतनी जानकारी नहीं है, लेकिन आप गूगल पे जाके देख सकते हो। लेकिन जब आप यूरोप में मैंने देखा है कि लेडीज़, औरतें जो कुछ उल्टे सीधे टाइम पे अर्ली मॉर्निंग या लेट नाइट कहीं काम पे जाती हैं, या आती हैं, जिनको लूटपाट का खतरा होता है, या जान माल की रक्षा करनी होती है, तो वो अपने पर्स में एक पेपर स्प्रे की वो बॉटल रखती हैं। अगर उनको खतरा महसूस होता है तो वो निकाल के वो छिड़काव कर देती हैं स्प्रे का, और जिसके ऊपर आप वो छिड़काव करोगे उसकी कुछ सेकंड्स के लिए आंखें बंद हो जाती हैं, वो खोल नहीं सकता, वो इतनी जलती हैं उससे आंखें। आपका सांस लेने समय गले में भी असर पड़ता है, वो बोलने में भी तकलीफ होती है। अगर कहीं ज़्यादा स्प्रे आपने कर दिया, वो आपके लंग्स तक कहीं वो स्प्रे चला गया तो आपके सांस लेने की दिक्कत भी आ जाती है। तो ये एक सेल्फ डिफेंस का एक साधन है, जो कुछ कंट्रीज में तो आजकल बैन भी कर दिया गया है कि इससे मौत भी हो सकती है। लेकिन लॉरेंस बिश्नोई गैंग ने अपने गुर्गों को ये बताया कि जिसको मारने जाना हो उसके साथ पुलिस के गार्ड हों, कुछ हो, जो उसके अपने पर्सनल बॉडीगार्ड हों, तो पहले दो तीन लड़के, यंगस्टर लड़के तो बहुत हैं इनके पास, वो पहले वो पेपर स्प्रे करेंगे उन लोगों के ऊपर, अपने टारगेट के ऊपर, और जब वो आंखें मलने लग जाएंगे तो उनके ऊपर जो मेन शूटर होगा वो गोलियां चलाएगा। इस केस में भी इस बात का जिक्र हुआ है Baba Siddiqui केस में। उसके दो फायदे हैं। एक तो जिसको आप मारना चाहते हो वो आंखें बंद करके एक तरीके से अंधा हो जाता है कुछ समय के लिए, या बराबर देख नहीं सकता, और उसके बॉडीगार्ड और साथ चलने वाले उसके लोग भी उससे क्षतिग्रस्त होते हैं। उतनी देर में गोलियां चलाओ और आदमी को मारना बहुत आसान हो जाता है। दूसरा, जब आपने पेपर स्प्रे छिड़क दिया, स्प्रे कर दिया, तो जिन लोगों की आंखों में लगा वो आपको पहचान नहीं सकेंगे।
घटना के बाद जो आई विटनेस होते हैं, वो आपका हुलिया बराबर बता नहीं पाएँगे, बयान नहीं कर सकेंगे। तो हमलावरों को इस बात की कानूनी तौर पे एक मदद मिल जाती है कि उनको किसी ने बराबर देखा नहीं तो आपका हुलिया कैसे बताएँगे, पुलिस आपको ढूँढने के लिए स्केच कैसे बनाएगी। और जब ये लोग आँखें मलते रह जाते हैं तो सब लोगों का ध्यान भी बाकी लोगों का उधर जाता है कि उनको हुआ क्या। इतने में लोग अपना काम करके भाग सकते हैं। ये एक नई डेवलपमेंट है जिसके लिए पुलिस फोर्स काफ़ी परेशान है। ये तो एक बात है, कुछ इस किस्म के और बहुत सारे तरीके शायद गैंगस्टर ने सोच के रखे होंगे कि आने वाले दिनों में कत्ल करने के पहले भागना और पहचाने ना जाने के लिए क्या क्या उपाय किए जा सकते। कहते हैं ना, criminals are always a step ahead of the cops. Criminal हमेशा पुलिस से एक कदम आगे रहता है, इसलिए वो सरवाइव करता है। जिस दिन वो एक कदम पीछे रह गया उस दिन वो मारा जाएगा। तो ये एक कैट एंड माउस गेम चलती है गुनाहगारों की और कानूनदारों की। ये पुरानी लड़ाई है, चलती रहेगी। जब तक गुनाह रहेगा तब तक कानून भी रहेगा और कानून का पालन करने वाले भी रहेंगे, कानून को तोड़ने वाले भी रहेंगे, अदालतें भी रहेंगी, जेलें भी रहेंगी, पुलिस स्टेशन भी रहेंगे और अस्पताल भी रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे चलने वाली गोलियों के विक्टिम्स को ले जाया तो अस्पताल ही जाएगा। सो दोस्तों, ये एक सब कुछ इंटरकनेक्टेड है। बहुत तेज़ी से क्राइम करने के तरीके, क्राइम में इस्तेमाल करने वाले हथियार, क्राइम को अंजाम देने के लिए चुनी जाने वाली जगह, चुना जाने वाला टारगेट, वो भले कोई क्रिमिनल ना हो, भले उसका डायरेक्टली किसी क्राइम से रिश्ता ना हो, लेकिन आजकल मारे जाते हैं ये बहाना लगा करके वो हमारे दोस्तों, हमारे दुश्मनों के दोस्त हैं। तो ये बातें पहले भी चलती थी, लेकिन आज कुछ नए तरीके से चलने लगी। और सबसे खतरनाक ट्रेंड है कि जो सब के सब लोग जुड़ते हैं सोशल मीडिया की मदद से गैंगस्टर्स के साथ, और सोशल मीडिया को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल काम है, पुलिस के लिए भी बहुत बड़ी चुनौती है।
सो दोस्तों, अब ये आपने स्क्रीन पे देख लिया होगा कि कैसे उन लोगों को यूपी से लाकर क्राइम ब्रांच ने किला कोर्ट में पेश किया, कैसे उनको वापस लेके गए, कैसे टीवी वाले और प्रेस वाले उनको पूछ रहे हैं आपको सुपारी किसने दी, लेकिन शिवा और उसके साथी कुछ नहीं बोले। इसके पहले दिल्ली में और उत्तर प्रदेश में जब बड़े केसेस में आरोपी पकड़े जाते हैं तो उनको पुलिस वाले खुद खड़े करके मीडिया से बात करने देते। पिछले दिनों एक लॉरेंस बिश्नोई का शूटर पकड़ा गया था और वो व्हील चेयर पे बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था पुलिस की हाजिरी में। हमने ये किया, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, छोड़ेंगे नहीं, और पुलिस वाले सुन रहे थे। लेकिन मुंबई पुलिस ऐसा अलाउ नहीं करती। ये आपने देख लिया आज। सो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आने वाले दिनों में फिर मुंबई और अंडरवर्ल्ड से जुड़ी इसी किस्म की खबरें लेके हाजिर होते रहेंगे। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।